जब तक मोदी जिन्दा है जब तक मोदी जिन्दा है मैं दलीतों का आरख्षाण आदीवाच्यों का आरख्षाण मुसल्मानों को दर्म के आधार पर नहीं देने दूगा नहीं देने दूगा नहीं देने दूगा प्रजाजी ने कहा कि मुसल्मानों को अरक्षन मिलना चाहिए एकदम इसका हम लोग बिरोध करते हैं और दलीत समाज और पिछडों का और स्वर्ण के गरीबों का आरक्षन किसी भी हालत में भारतिय जनता पाटी इंडिये खतम नहीं होने देगा मिस्लीमान लालू प्रसाजादो जी और इनके पुत्र ये अपराधी उगरबाधी को सदन तक पहुचाते हैं लालू प्रसाजादो मुसलीमों को आरक्षन देने का नहीं मुसलीमों के बोट के तुष्टी करन का अरे ये उगरबाधी यातंकबाधी अपराधी से भी बोट मि RJD प्रमुख लालु यादब ने एक बार फिर से मुस्लिमों को लेकर बड़ा दिल दिखाया है पटना में पत्रकारों से बात करते हुए लालु यादब ने कहा है कि मुस्लिमों को आरक्षन मिलना चाहिए आपको बता दें कि कुछ दिन पहले ही प्रधान मंत्री नरेंद्र म लिखाई है उन्होंने मुस्लिम आरक्षन को लेकर बड़ा बयान दिया है लालु यादब ने पटना में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि वोट हमारे पक्ष में है वे यानी NDA कह रहे हैं कि बिहार में जंगल राज होगा क्योंकि वे डड़े हुए हैं वे भरकाने की क पूसिस कर रहे हैं वे संब्धान और लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं इस दौरां लालु यादब ने मुस्लिम आरक्षन पर भी बयान दिया उन्होंने कहा कि मुसल्मानों को तो आरक्षन मिलना ही चाहिए हाला कि लालु यादब के इस बयान पर विहार के दोनों डिप पिछड़ों का जो आरक्षन है उसका लाव जो है हम उन मुसल्मानों को नहीं होने देंगे जिसके हक में जो आरक्षन है वही उन्हें दिया जाएगा तो समराज चौधरी ने क्या कुछ कहा है वो सब आप इस वीडियो में सुनिये अरक्षन मिलना चाहिए एकदम इसका हम लोग बिरोद करते हैं अती पिछडे और दलीत समाज और पिछडों का और स्वर्ण के गरीबों का आरक्षन किसी भी हालत में भारतिय जनता पाटी इंडिया खतम नहीं होने देगा लालू प्रशाज जी कितना भी प्रयास करें मुसल्मानों को विशेश आरक्षन करें अपने सुना की समराज चौधरी ने क्या कुछ कहा है तो उसके बाद जो है हम आपको विजय सिनह का वो बयान सुनाते हैं जिसमें उन्होंने लालू यादब पर हमला बोला है और आरक्षन को लेकर कहा है कि वो मुसलिमों को आरक्षन देने की बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वोटों का वो तुष्टी करन कर रहे हैं तुष्टी करन की रादिती कर रहे हैं और उन्हें वोट चाहिए मुसलिमों का इसलिए वो इस तरह की बाते कर रहे हैं तो आप स सदर में पहुचाने में माल की कमाई लोग कहते हैं ये सब पर जवाब देना चाहिए नहीं अरे आज रोजगार का सो रोजगार का और हर गाउं में पावर विजली पहुचा कर लोगों के जिंदगी में प्रकास लाने का अगर जो कोई ब्यक्ति का नाम है तो वो देश के प् प्रसाजादोजी और इनके पुत्र ये अपराधी उगरबादी को सदन तक पहुचाते हैं और लोगों के बीच क्या संदेश देते हैं वियार की क्या गर्मा बढ़ती है अरे परदान मंत्री जी को तो वियार में रेगुलर आते हैं वियार के परति उन्होंने कहा है कि वि वियार विक्सित होगा और वियार को विक्सित करने के लिए ये अपराधी उगरबादी और भरष्टाचारी मानसिक्ता से मुक्ति बहुत जरूरी है और इस मुक्ति के लिए राजद को लाल्टेन को बुजाना आवसक है लालू परसाज जादो मुस्लीमों को आरक्षन देने का नहीं मुस्लीमों के बोट के तूष्टी करन का अरे ये उगरबादी या तंकबादी या पराधी से भी बोट मिलेगा तो उसको भी आरक्षन के दाएरे में लाने वाले लोग हैं ये सनातन के संतान जो हमारे दली तती पिछरा और जो संविधान निर्माताओं ने इनको दिया था उसके अधिकार का हनन करने वाले लोग हैं और ऐसे मानसिक्ता के लोगों को बिहार से मुक्त करना जरूरी है क्योंकि हर बिहारी को लज्जित करने का और बिहारी सब्द को गाली बनाने बाले लोग हैं अब एंडिये की सरकार लोगों की 80 करोर को भूख से मुक्ति दिलाया 25 करोर को गड़ीवी रेखा से बाहर लाया हर घर तक बिजली पहुचाया हर गाउं को सरक से जोड़ा असब को स्वास्त की गारंटी दिया तो वो राक्षस है तो ये किनके ब कौन है सब को पता है ये इनके यार कौन है ये तो जवाब दे दें आतंकबादी उग्रबादी अपराधी ऐसे लोग को संड़क्षित क्यों करते हैं ये जवाब देना चाहिए तो आपने सुना कि विजय सिर्हा ने किस तरीके से लालू यादब पर हमला बोला है आपको बता दें कि पीम मोदी ने हाल ही में एक चुनावी सभा में मुस्लिम आरक्षन पर बयान दिया था उन्होंने अश्पष्ट रूप से कहा था कि वो पिछडो वंचितो और वासियों का अरक्षन मुसल्मानों को नहीं जाने देंगे अभी लेक्षन कमिशन पर सवाल उठाते हैं यह लोग पर सवाल उठाते हैं और आप अपनी बोड़ बैंक के लिए संभीदान को बदनाम करने पर निकले हैं लेकिन कॉंग्रेस वाले सुन ले उनके चक्ते सुने जब तक मोदी जिन्दा है जब तक मोदी जिन्दा है मैं समिधान का जब तक मोदी जिन्दा है मैं दलीतों का आरक्षान आदीवाच्यों का आरक्षान OBC का आरक्षान पिये मोदी के बयान के बाद से ही देश भड में सियासत तेज है माना जा रहा है कि मुस्लिम आरक्षन पर लालु यादब का यह बयान पिये मोदी का काउंटर है संभा हुए कि लालु यादब के बयान पर राजनिती घमासान और तेज होगा आप पहले लालू यादब का वो बयान सुनिए कि क्या कुछ लालू यादब कह रहे हैं आरक्षन को ले करके अब बदलना है अब वेल्पोल हम लोग पिस्तरफ जाराग हो जनका रहे हैं पार हो गया है तो आप चारसर चारसर बोल रहे हैं चले पार हो गया है इस दो आप दो जनका रहे हैं लोग भरकार है कि अधर के अधार बड़ा रख्षन देगे और सब्सक्राइन ले लेंगे पंटी लेंगे अब जन्ता के जिहन में साजब बात आ गई है तो आपने सुना कि किस तरीके से लालु यादम ने कहा कि केंद्रिय ग्रेह मंत्री अमिसा के अगर इंडिया गड़ बंदन सत्ता में आई तो देश में जंगल राज हो जाएगा वाले बयान पर लालु यादम ने हमला बोला है बिहार के पुर्व मुख्यमंत्री और राज़त प्रमुख लालु यादम ने कहा कि वो इतना डर गए है यानि एंडिया इतना डर गई है कि वो सभी को भरका रही है वहीं पीएम नरेंद्र मोदी के बयान पर राज़त प्रमुख लालु यादम ने कहा कि वो समविधान और लोकतंत्र को खत्म करना चाहते है ये बात जंता समझ गई है बिहार विधान परिसत में आयो जित सपत ग्रहन समारों में सामिल होने पहुचे लालु प्रसाद यादम ने दावा किया है कि बीजेपी और एंडिये बिहार से खत्म हो गई है और जंता का रुजहान महागरबंधन की तरफ है आरजेडी सुप्रीमो लालु यादम ने कहा कि बहुत अच्छी बोटिंग हो रही है मतदान केंद्रों पर बड़ी बड़ी लाइने लगी हुई है महागरबंधन के पक्ष में लोग एक जुट होकर मतदान कर रहे है जनता का रुजहान महागरबंधन की तरफ है बीजेपी के चार सो पार के दावे पर तंज करते हुए लालु ने कहा कि चलिये न उन लोग तो पार हो ही गए है लालु के कहने का सपष्ट मतलब था कि बीजेपी और एंडिये बिहार में आउट हो चुकी है वहीं हम इसाप पर पलटवार करते हुए लालु यादम ने कहा कि बीजेपी वाले जंगल राज की बात कहकर लोग को भरका रहे हैं बीजेपी के लोग हार के डर से इतना खोफ में कि लोग को भरकाने का काम कर रहे हैं ये लोग तो संविधान और लोक्तंट को खत्म करना चाहा रहे हैं देश की जंता के जहन में ये सारी बाते आ चुकी है तो ये लालु यादम ने कहा है अब देखना है कि इस पर जो है आगे और कितना घमासान मचता है क्योंकि मुसलिम आरक्षन की बात जो है और बीजेपी सुरू से ही हिंदू और मुसलिम की बात करती रही है और उन्हें न साफ कह दिया है नरेंद्र मोदी ने कि वंचितों पिछरों और गरीबों का जो आरक्षन का मामला है यानि आरक्षन तो दिया जाता है वो मुसल्मानों के खाते में नहीं जाने देंगे और इस पर और भी घमासान मचना तैह है फिलाल इस कवर में इतना ही है आपका क्या कहना है इस वीडियो को ले करके हमें कमेंट बॉक्स में जा करके जरूर बताए और हमारे चैनल को अब अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खड़ लीजिए धन्यवाद